कल रात को डेढ़ बजे से लेके साढ़े तीन बजे तक हिंदुस्तान के टाइम पे ग्यारह लौंडों ने जो ब्रेस्ट की हालत करी है वो ऐसे पब्लिकली नहीं करनी चाहिए भाई। जस्ट इनक्रेडिबल फ्रॉम बार्सिलोना। आठवें मिनट में पेड्री इतनी प्यारी बॉल देता है, लेवेंडोव्स्की पेनल्टी मारते हैं, वन नील जीत जाते हैं, वन नील हो जाता है बार्सिलोना का within the first ten minutes. Lewandowski hundred Champions League goals, third highest Cristiano Ronaldo और मेसी के बाद हो गए हैं बार्सिलोना के लेवेंडोव्स्की के। Just absolutely brilliant. उसके बाद पूरे मैच में बार्सिलोना ब्रेस्ट को प्रेस करती चली जा रही है मगर स्कोर नहीं कर पा रही है वो। मतलब तीन चार गोल होने चाहिए थे पहले बीस मिनट में, बट वो प्रेस अच्छा था ब्रेस्ट का, मगर बार्सिलोना कुछ कर नहीं पाई उसकी। ब्रेस्ट अपना शेप मेंटेन कर रही थी बहुत ही अच्छा सा, बिल्कुल nice and firm, I mean nice and compact था। It was very very nice to see. And half time पे वन नील ही होता है। Barcelona could only come through Brest only once, multiple times करते तो ज्यादा मजा आता, मगर कर नहीं पाए। They kept pressing but Brest kept holding them back, and which happens to a lot of guys, it's absolutely fine. Second half शुरू होता है, बार्सिलोना बहुत ज्यादा फोर प्ले कर रही है ब्रेस्ट के राउंड, मगर कुछ कर नहीं पा रही है, फिर भी गोल नहीं बढ़ पा रहा है। सिक्सटीएथ सिक्सटी फिफ्थ मिनट में एकदम से एक मौका आता है बहुत ही प्यारा सा, ऑल्मो इधर left left right left right left right करके ब्रेस्ट एकदम एक्सपोज कर देता है सबके सामने, and it's just a beautiful goal from Dani Olmo. Brest were completely exposed, their defence was exposed. It is two nil to Barcelona. Dani Olmo का गोल बहुत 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 प्यारा था। और उसके बाद जो ब्रेस्ट कर रही थी, Brest was trying to make themselves very big, but no Brest is too big for Lewandowski. I think it is important to know that Barcelona must squeeze play करती है ब्रेस्ट के against, and Lewandowski gets a penalty, I mean Barcelona gets a penalty, नहीं not a penalty, sorry, tap in goal मिलता है लेवेंडोव्स्की को। एक पेनल्टी मार चुके हैं, एक टैप इन गोल मारते हैं, and it is three nil in stoppage time. Barcelona have completely exposed Brest in Europe. सबको दिखा दिया है कि Barcelona is the elite team and they are now just absolutely unstoppable. Weekend में थोड़ा सा उनके साथ खराब हुआ, but now they are back into the swing of things and everything has been absolutely perfect, and Brest has been exposed and Barcelona were absolutely brilliant. Hansi Flick back at it. कोई बात नहीं, वीकेंड पे आपने ड्रॉ भी कर लिया, कोई बात नहीं, अब आप जीत गए हो, बहुत बढ़िया, three nil victory, very very good. On the other hand, Manchester City versus Feyenoord. भाई मैनचेस्टर सिटी को छह सात बैक टू बैक कॉर्नर पे कॉर्नर पे कॉर्नर पे कॉर्नर मिलता चला जा रहा है, बट सिटी उसका कुछ कर नहीं पा रही है। They have they are winning a lot of possession but they are not being the best. एकदम से उनको एक कॉर्नर के थ्रू पेनल्टी मिलती है, अर्लिंग हालैंड के ऊपर फाउल होता है एंड अर्लिंग हालैंड स्कोर्स। वहां पे ब्रेस्ट के अगेंस्ट वन नील हुआ, यहाँ हालैंड ने गोल मारा। It has been one nil at half time in both games, both because of penalties. Erling Haaland के गोल की वजह से वन नील जाते हैं। सेकंड हाफ में एकदम से एक और कॉर्नर मिलता है एंड इस बार कॉर्नर के थ्रू गुंडोगन एक बहुत प्यारी वॉली मारते हैं which gets deflected in. It is two nil to Manchester City. और धीरे धीरे लगना शुरू करता है that Manchester City of the last three four years is finally coming back. पांच गेम जो बैक टू बैक हारे हैं, कोई बात नहीं, they are now getting back into the swing of things. Haaland उसी टाइम पे एक बहुत प्यारा गोल मारते हैं, his His positioning, his run, his finish, everything for the third goal was just beautiful. 52 minutes में 3-0 Manchester City is up, game is over. और सो वी थिंक. एकदम से अंदर से कुछ ना कुछ निकलना शुरू करता है। मैनचेस्टर सिटी का सेल्फ डाउट क्रीप इन शुरू होता है एंड सेवेंटी फिफ्थ मिनट में जज्बात बदल गए, फीलिंग्स बदल गई, सब कुछ बदल सा गया एंड मैनचेस्टर सिटी का डिफेंस फंबल करता है। आई थिंक जॉन स्टोन्स ने फंबल करा and Feyenoord go and score. It is 3-1. पाँच छह मिनट बाद there is a goal out of absolutely nothing. Side post से एडिसन के पैर पे लग के, किसी की छाती से लग के अंदर जाता है। It is two nil and two three two and before you know it it's three all. तीसरे गोल से पहले सिटी एक हाई लाइन मेंटेन कर रही थी। एडिसन आगे पता नहीं क्यों भागता भागता आ गया when the Feyenoord were completely through on goal and it's three all. And Pep Guardiola, Pep Guardiola की शक्ल उस टाइम पे बिल्कुल रोने वाली हुई हुई थी, बुरी हालत हो गई थी। थ्री ऑल पे खत्म होता है and in the post match conference Pep Guardiola जब इंटरव्यू देने आते हैं, भाई के नाक पे खरोचे हैं, सर पे खरोचे हैं, होठ पे लगा हुआ है, इतनी बुरी तरह पिट के आया हुआ लग रहा है पेप ग्वार्डियोला को, Pep Guardiola. But then he says I want to harm myself looking at this. थोड़ा कंसर्निंग है भाई। हम जितना भी जो अपोजिंग फैंस होंगे मैन सिटी के, आप एंजॉय कर सकते हो ये डाउनफॉल पेप ग्वार्डियोला और मैनचेस्टर सिटी का, मगर भाई वो बंदा अपने आप को मार रहा है भाई, ये सब मत करो। पूरे मैच में देख रहा था वो ऐसे ऐसे कर रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है, ये कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, खरोच खरोच के अपने आप को इतना खरोच दिया भाई, मत खरोचो पेप ग्वार्डियोला, क्या हो गया? It is, it's a football game. I know your legacy means a lot to you. और जिंदगी में ऐसा पहली बार हो रहा है पेप ग्वार्डियोला के साथ कि उन्होंने तीन गोल लीड फंबल करी है उनकी टीम में। बट भाई प्लीज इतना सेल्फ हार्म मत करो भाई, लौंडे देख के क्या सीखेंगे। इट इज इतने अच्छा आइडिया नहीं है भाई, प्लीज। बुरा लग रहा है मेरे को पेप ग्वार्डियोला को ऐसा देख के, मगर थोड़ा सा ठीक भी है कि भाई <laughs> भाई हार तो रही है मैनचेस्टर सिटी, इतने सालों से जीतती चली जा रही थी। बट भाई छह back to back games, five losses, one draw, it is relegation form, should be out. Pep Guardiola को सैक हो जाना चाहिए, और भी किसी क्लब का अगर होता अभी तक मैनेजर, ये लोग बोल रहे होते, बट because Pep Guardiola लोग ज्यादा कह नहीं रहे हैं कि सैक कर दो। uh, सवाल उठ रहे हैं ऑफकोर्स पेप ग्वार्डियोला पे, जो उठने भी चाहिए भाई। एक तो कर क्या रहे हो अपने आप को, दूसरे स्कोर्स पे इतने हार कैसे रहे हो। बट इंसेन भाई, बार्सिलोना ने ब्रेस्ट को बहुत ही बुरी तरह दबा के हरा दिया and on the other hand Manchester City just completely blew it away despite Lund doing the best he could. Nothing could happen. 3 all to Manchester City, 3-0 to Barcelona, and that was the Champions League night one of this week. आज रात को है लिवरपूल वर्सेस रियल मैड्रिड। भाई दो बैक टू बैक, दो बैक टू बैक नहीं, दो Champions League final of recent years का हो रहा है एक और रीमैच।
बहुत मजा आने वाला है। Madrid not in the best of forms, Liverpool absolutely bossing it. Liverpool जीत सकती है भाई, Liverpool can easily win at this point and it will be a big big statement win Arne Slot की। इवन तो उसको स्टेटमेंट देने की जरूरत नहीं है अभी भाई, बिल्कुल टॉप पे बहुत आराम से है लिवरपूल अभी प्रीमियर लीग में, but here it will be incredible if they do it. Chelsea और हाइडनहाइम भी है कल, I am hoping Chelsea wins. Heidenheim I think अपनी लीग में चौदह या पंद्रह है, तो हरा ही देना चाहिए चेल्सी को आराम से, इवन दो अवे फिक्सचर है एंड uh, हम मतलब टॉप पे ही रहेंगे यूरोपा कॉन्फ्रेंस लीग के, बट इतना चौड़ने की बात है नहीं, है तो कॉन्फ्रेंस लीग ही। बट बढ़िया, ये था नाइट वन। आप बताओ आपका फेवरेट गोल क्या था, आपका फेवरेट मोमेंट क्या था? Did you like seeing Brest exposed in the middle of the night? Did you like seeing Pep Guardiola का डाउनफॉल? आपका सिटी और लिवरपूल का प्रेडिक्शन क्या, चेल्सी हाइडनहाइम का प्रेडिक्शन क्या, बताओ मुझे कमेंट्स में। And I will see you next time. तेरह दिसंबर को Karan Singh magic का शो है Mumbai में, एक शो सोल्ड आउट है, दूसरे की टिकटें नीचे कहीं होंगे, आ जाओ। See all of you there in Mumbai. Bye bye, like share subscribe दोस्तों।